Hello friends, welcome to StudyTricks। दोस्तों, इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं यूपी लेखपाल के लिए सामान्य ज्ञान के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के प्रैक्टिस सेट को। तो इसमें लेखपाल के जो इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन हैं सामान्य जीके के, आप इस वीडियो से, इस लेक्चर सीरीज के जरिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे इसका पार्ट नंबर 6। फ्रेंड्स, अगर आप अगर दूसरे एग्जाम रेलवे या एसएससी, टेट या और कोई से एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, फिर भी इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस अच्छे से करें और आप देखेंगे कि आप 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, नारायण कार्तिकेयन निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो पहले आप इसका क्वेश्चन अपने माइंड में भी सोच सकते हैं। तो ये किस खेल से संबंधित है फ्रेंड्स? कार रेसिंग से। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। ये फार्मूला वन कार से रेसिंग खिलाड़ी हैं, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता में कांग्रेस ने पहले सत्र का आयोजन किया गया था? कांग्रेस, कांग्रेस के पहले सत्र का आयोजन किया गया था। तो कांग्रेस का जो पहला अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो डब्ल्यू सी बनर्जी, यानी कि व्योम, व्योमचंद्र बनर्जी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। तो उसके बाद किसने किया था? जो दूसरे, दूसरे जो इसका वो आयोजन हुआ था दूसरे सत्र का, तो उसका किया था दादा भाई नौरोजी ने। उसके बाद बदरुद्दीन तैयब ने, बदरुद्दीन तैयब ने, और उसके बाद जॉर्ज ह्यूले ने। तो इनके चार को आपको ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? आप ध्यान रखेंगे अठारह सौ पिचासी ईस्वी में। और उस समय जो गवर्नर कौन था? लॉर्ड डफरिन। तो आप ये भी ध्यान रखेंगे। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन इल्तुतमिश का प्रमुख उत्तराधिकारी था? दोस्तों, इल्तुतमिश का प्रथम उत्तराधिकारी कौन था? रुकनुद्दीन फिरोज। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, रजिया सुल्तान से कंफ्यूज नहीं होना है, ये बाद में बनाया गया था इसको। तो इसमें ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के समय ब्रिट-, समय ब्रिटिश भारत के इनमें से कौन से वायसराय थे? दोस्तों, दूसरा पहले आपको ध्यान रखना है, पहला गोलमेज सम्मेलन 1930 में हुआ, उसके बाद दूसरा गोलमेज सम्मेलन 1931 में हुआ और तीसरा 1932 में। तो कुल तीन में तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे। तो आपसे पूछा गया है कि जो दूसरा गोलमेज सम्मेलन के समय भारत, ब्रिटिश भारत के जो वायसराय थे कौन थे? तो कौन थे? Lord Willingdon. फ्रेंड्स, आपको एक चीज़ कंफ्यूज नहीं होना है, लॉर्ड इरविन का कार्यकाल 1931 तक रहा था, उसके बाद लॉर्ड विलिंगटन को बना दिया गया था। तो जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था दूसरा, तो उस टाइम कौन थे? लॉर्ड विलिंगटन। और इनका कार्यकाल 1931 से लेकर 1936 तक रहा था। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है।
और जो 1932 में गांधी जी और अंबेडकर के बीच पूना पैक्ट, पूना समझौता हुआ था, आप ये भी ध्यान रखें, इससे रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक मुख्य रूप से भारतीय संविधान के किस भाग में दिया गया है? तो किस भाग में दिया गया है? भाग चार में। तो भाग चार में किसे दिया गया है? राज्य के निधि निदेशक तत्व। तो इसके बारे में आप ध्यान रखेंगे, राज्य के नीति निदेशक तत्व छत्तीस से इक्यावन तक दिए गए हैं, आप इसके बारे में ध्यान रखें। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में विजय दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों भारत में विजय दिवस 16 दिसंबर को मनाया जाता है, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। फ्रेंड 16 दिसंबर को 1971 को पाकिस्तान पर भारत की विजय के कारण ये मनाया जाता है, तो आप इस चीज़ को भी ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गलेना इनमें से किस धातु का अयस्क है? दोस्तों गलेना किसका अयस्क है? आपको ध्यान रखना है सीसे का। सीसे का प्रतीक क्या होता है? पीबी। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। तो इसमें बी करेक्ट है, ये पीडीएफ में सही कर दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, उत्तर प्रदेश विधान परिषद में कुल कितने सदस्य हैं? दोस्तों उत्तर प्रदेश विधान परिषद में कुल सदस्य संख्या कितनी है? सौ। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गाजर निम्नलिखित पोषक तत्वों में से किसमें समृद्ध है? तो गाजर, गाजर में किसमें में विटामिन कौन सा होता है? Vitamin A. तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। और विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? रतौंधी। आप ये भी ध्यान रखेंगे। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है? रेटिनॉल। तो ये इसके बारे में ये पॉइंट ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन है? दोस्तों जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन है? आपको ध्यान रखना है। तो ये थे पार्श्वनाथ। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। और चौबीस में कौन थे? महावीर स्वामी। महावीर स्वामी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे इसके बारे में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फ्रीडम इन एग्जाइल नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के फ्रेंड्स लेखक कौन है? आपको ध्यान रखना है, दलाई लामा। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, दलाई लामा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2021 में भारत की रैंकिंग क्या थी? फ्रेंड्स ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2021 में भारत की रैंकिंग कितनी थी? आपको ध्यान रखना है छियालीस। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा।
तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तमाशा नृत्य किस प्रदेश का प्रसिद्ध नृत्य है? फ्रेंड्स, तमाशा नृत्य किसका प्रदेश का नृत्य है? महाराष्ट्र का। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। गुजरात का गरबा होता है, आपको ये ध्यान रखना। उत्तर प्रदेश की नौटंकी करते हैं उत्तर प्रदेश के, तो नौटंकी आप ये ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्राज़ील की राजधानी कहाँ है? तो ब्राज़ील की राजधानी कहाँ पर है, आपको ध्यान रखना है, ब्रासीलिया में। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसे ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत रत्न पुरस्कार पाने वाला पाने वाला पहला संगीतकार है। दोस्तों, भारत रत्न पुरस्कार पाने वाला पहला संगीतकार कौन है? M S Subbulakshmi. तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। इन्हें उन्नीस सौ अट्ठानवे में दिया गया था, तो आप ये भी डेट ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्ष 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में बाल जनसंख्या कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो वर्ष 2011 के अंतिम जनसंख्या के अनुसार उत्तर प्रदेश जनसंख्या में बाल जनसंख्या का कितनी प्रतिशत है? पंद्रह पॉइंट इकतालीस परसेंट। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी कर, ए करेक्ट हो जाएगा, पंद्रह पॉइंट इकतालीस परसेंट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिकंदर ने भारत पर उस समय हमला किया जब वो मगध पर शासन था। तो सिकंदर ने जब भारत पर हमला किया था, आपको ध्यान रखना कब किया था, 326 ईस्वी में। तो उस समय ईस्वी में नहीं, ईसा पूर्व यानी कि बीसी में। तो 326 बीसी में सिकंदर ने भारत पर हमला किया था और उस समय जो भारत का शासन था कौन था? घनानंद। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बैक हैंड शब्द किस खेल से जुड़ा है? तो बैक हैंड किस शब्द किस खेल से जुड़ा हुआ है? बैडमिंटन से। तो इसके बारे में आप ध्यान रखेंगे, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो आपको बताना है, ये संगठन दिए गए हैं और उनके मुख्यालय दिए गए हैं। तो सबसे पहला यूनेस्को पेरिस में मुख्यालय है, सही है। यूनिसेफ का न्यूयॉर्क में है, ये भी सही है। विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष गिलैड स्विट्जरलैंड में, गेट लंदन में नहीं है। तो ये कहाँ पर है? पेरिस में। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। तो इस तरह के जो मुख्यालय हैं आपको सभी को ध्यान रखना है, एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची भारत की भाषाओं से संबंधित है? फ्रेंड्स कौन सी अनुसूची है? आठवीं अनुसूची। तो इसमें कुल भारत की बाईस भाषाओं के बारे में बताया गया है, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? दोस्तों पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? आपको ध्यान रखना है मध्य प्रदेश के अंदर। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो जितने भी राष्ट्रीय उद्यान है आपको सबको ध्यान रखना है। मध्य प्रदेश के अन्य को राष्ट्रीय उद्यान आपको बता देता हूँ, जैसे कन्या कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में पूछ सकते हैं। पन्ना हो गया, पन्ना, पन्ना पेंच, वन विहार, सतपुड़ा, बापगढ़, संजय राष्ट्रीय उद्यान, पालपुर, कुनो राष्ट्रीय उद्यान, ये सब मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान हैं। इन सबको आप ध्यान रखेंगे। तो इसी तरीके से आप सारे राज्यों के जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान हैं उन्हें ध्यान रखें। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश के किस शहर को पूर्व के मानचेस्टर के रूप में जाना जाता है? दोस्तों उत्तर प्रदेश के कानपुर को कानपुर को पूर्व मानचेस्टर के रूप में जाना जाता है, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। तो कानपुर उत्तर प्रदेश की औद्योगिक राजधानी भी हुआ करती थी, इसे चमड़े की राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। और कानपुर नगर के बारे में आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है, महिला साक्षरता उत्तर प्रदेश के अंदर जो पहले नंबर पर किस में है? कानपुर नगर में। तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संसद के ऊपरी सदन में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा सीटों के आवंटन से संबंधित कौन सी अनुसूची है? तो संसद के ऊपरी सदन में राज्यों और केंद्र शासित राज्यों प्रदेशों द्वारा सीटों के आवंटन की पांचवीं अनुसूची में दर्शाया गया है, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संपत्ति का अधिकार है। दोस्तों संपत्ति का अधिकार कौन सा अधिकार है? तो आपको ध्यान रखना है कानूनी अधिकार यानी कि विधिक अधिकार। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। फ्रेंड्स उन्नीस सौ अठहत्तर में उन्नीस सौ अठहत्तर में चवालीसवें संविधान संशोधन के बाद संपत्ति का अधिकार उन्नीस एक से हटाकर, पहले किस में हुआ करता था? उन्नीस एक में, इकतीस को उन्नीस एक, उन्नीस एक और जो इकतीस को हटा दिया गया और इसे किसमें अब जोड़ दिया गया है? तो आपको ध्यान रखना है आर्टिकल तीन सौ ए में। तो आप इस आर्टिकल को भी ध्यान रखें, तीन सौ ए है, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो इसी क्वेश्चन है, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? सुनीत शर्मा। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। दोस्तों ये थे यूपी लेखपाल के लिए general knowledge के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट। तो इस तरह के प्रैक्टिस सेट आपको मिलते रहेंगे, आप इससे अपनी तैयारी को चेक कर सकते हैं कि आप 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन ठीक कर पा रहे हैं। तो 25 में से अगर आपके 20 प्लस मार्क्स आ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप बस प्रैक्टिस करते रहें। और अगर आपके 20 से कम मार्क्स आ रहे हैं तो आपको एक बार थ्योरी देखें जहाँ पर आपको बेस कमज़ोर है वहाँ से आप पढ़ना स्टार्ट करें। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। फ्रेंड्स कुछ लोग मास्टर वीडियो के लिए कह रहे थे, मैराथन के लिए, तो अभी मेरे पास थोड़ा टाइम की कमी है और जैसे ही टाइम मिलता है मैं जल्द से जल्द मास्टर वीडियो या मैराथन भी क्लास आपकी लूँगा, जिसमें सौ सौ क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराया करूँगा। तो आप लोग चैनल से जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर तक अभी तक नहीं किया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।